यूजीसी की गाइडलाइन के खिलाब क्या परदर्शन महर्मा परखंचेत्र के सिम्हावर्ती छोड इस्तित्मिलत कॉलेज परसा मुखे दुवार के सामने यूजीसी के दिशान रिदेश को जलाकर यूजीसी एवंकेंदर सरकार के खिलाब विरूत परदर्शन किया जिया इस मोके पर एनेस्चिवाई के जिला दियक्ष मुन्ना राजा ने बताए कि यूजीसी गाइडलाइन्स जो आया है वो गाइडलाइन्स छात्र विरुद्व कीमें डालने वाला है जिस परकार इस माहमारी में पर्ते दिन कोरोणा संकर्मन बढ़ता जारा ठीक उसी परकार इस समय किसी बी तरह का प्रिक्षा को लेना समभब नहीं है तेव हम अभी अभी किसी भी परकार कॉलेज में कोई भी सुल्क नहीं लिया जाए इन्वर्सिटी में अभी किसी भी प्रकार का कामकाज नहीं हो पा रहा है। एन एस यूआई छात्र हित में हमेर्शा छात्रों के साथ खड़ा होने का कारे करती है वह इस कर्चक्रम में कॉंग्रेस के मिनहाच हक एन एस यूआई के महासची महमद आसिप उपाध्याक सरवर राज रोहित कुमार इम्रान दिलसाद अशलम राहूल ठापूर शाइन वर म स्थिती में जिस तरह से धारखन में बलती कोरोना और देश में जो कोरोना जो बढ़ रही है इस बीच अगर छात्र एक्जाम देते हैं भीर एकठा होगी और उतनी तो व्यवस्था हैं जो हमारे कैंदर सरकार दिखाने रही है अना ही UGC के पास इतना सविधा है जो छात् है और इस वक्त अभी अगर एकजाम लेते हैं तो वो पूरी तरह से जो है इस्टुडेंट के साथ नाइन साथी होगा हम कैंदर सरकार से और UGC से जो गाइडलाइन्स दिये हैं मैं इसका पूर जोर बिरोत करता हूँ और NSUI के साथ में ख़डा हूँ और मैं ये भी मांग क करना चाता हूँ के अंदर सरकार से और UGC से कि जो ये गाइडलाइन्स है इनको पुन्हें इस पर विचार किया जाए इनको वापस ले और छात रहीत में निरने लेने का काम करें जैहीं जैजहारकान